आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में गिवन है कि ट्राइंगल ए बी सी में एंगल ऑफ ए सी बी ये 90 डिग्री है। देन हमें गिवन है C D is perpendicular to segment A B, तो इसका मतलब एंगल सी डी बी और एंगल सी डी ए ये दोनों ही 90 डिग्री हैं, ठीक है। एंड डी ई हमें गिवन है परपेंडिकुलर टू सी बी, तो इसका मतलब एंगल डी ई बी, ठीक है, angle D E B equals to angle D E C और ये भी 90 डिग्री के इक्वल है, ठीक है। अब हमें क्या ये गिवन एक्सप्रेशन जो है ये प्रूफ करना है, तो पहले हम क्या करते हैं, हम कंसिडर करते हैं triangle A C B and triangle A D C. तो ये हो गया हमारा ट्राइंगल ए सी बी और ये हो गया ट्राइंगल ए डी सी, ठीक है। तो एंगल सी ए बी और एंगल डी ए सी ये तो सेम एंगल्स हैं क्योंकि हम यही सेम एंगल की बात कर रहे हैं। Angle A C B and angle A D C ये कितना 90 डिग्री, मतलब दोनों सेम एंगल है, तो इसका मतलब एंगल एंगल एक्सियम से, ठीक है, या एंगल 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 एक्सियम से हमारे पास क्या होगा कि ट्राइंगल ए सी बी जो है that is similar, similar to triangle A D C, angle angle axiom. यहाँ पे हम क्या लेंगे, angle angle axiom of similarity, दो सिमिलर ट्राइंगल्स का, ठीक है, सिमिलैरिटी। तो इसके थ्रू हमारे पास क्या आया कि ए सी अपॉन ए डी ये जो है ये ए बी अपॉन ए सी के इक्वल है, दैट मीन्स ए सी स्क्वायर जो है वो हो गया ए बी इंटू ए डी के इक्वल, ये आ गया हमारे पास। तो इसे हम ले लेते हैं इक्वेशन नंबर 1, ठीक है। अब हम देखते हैं triangle A C B and triangle C D B को, ठीक है। तो इस केस में अगर देखें, अ, यहाँ पे हमसे क्या हुआ, अगर हम ए सी बी और सी डी बी देखेंगे तो ए सी बी और सी डी बी मतलब ये एंगल तो सेम ही रहेगा, एंगल ए बी सी जो है ये एंगल डी बी सी के इक्वल है एंड एंगल ए सी बी जो होगा, ठीक है। अब हम डी बी सी देखेंगे, ठीक है, तो एंगल यहाँ पे अगर हम देखें तो angle C D B, angle C D B ये भी 90 डिग्री है। तो similarly, similarly like above A A axiom से हमारे पास क्या होगा कि ट्राइंगल ए सी बी जो है वो भी सिमिलर है ट्राइंगल ऑफ सी डी बी से, ठीक है। अब अगर हम देखें यहाँ पे, अब हम क्या कंसिडर करते हैं triangle C E D and triangle C D B को, ठीक है। तो और ये जो हमारे पास है, जो हमारे पास सिमिलैरिटी आई है, ये सिमिलर हो गया। अब हम देखें triangle C E D and triangle C D B, यहाँ पे देखते हैं C E D and C D B, ठीक है।
तो हमारे पास क्या है कि एंगल ई सी डी जो है ये जो है इक्वल है एंगल डी सी बी से, एंड एंगल सी ई डी जो है that is equal to angle C D B, क्योंकि दोनों ही 90 डिग्री है। तो इसका मतलब triangle C E D is similar to triangle C D B, ये आ गया। तो सिमिलर है। सिमिलरली अगर हम देखें, सिमिलरली तो ट्राइंगल ऑफ अगर हम देखें ए सी बी, ठीक है, ये सिमिलर हो गया ट्राइंगल सी ई डी से, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे देखें और एंड अगर हम देखें ट्राइंगल ए डी सी जो है ये सिमिलर हो गया ट्राइंगल सी ई डी से। ऐसा क्यों हुआ? तो अगर हम देखें तो बाई अगर हम देखें यहाँ पे ट्राइंगल ए सी बी जो है ये कॉन्ग्रुएंट है ट्राइंगल सी डी बी से, और triangle C D B C E D से, तो ए सी बी सी ई डी से हो गया। अब ए सी बी और ए डी सी ये ऑलरेडी हमारे सिमिलर थे, तो इसका मतलब ए डी सी और सी ई डी भी सिमिलर हो गए, ठीक है। तो ए डी सी और सी ई बी ये सिमिलर हो गए, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ए सी अपॉन सी डी ये इक्वल हो गया डी सी अपॉन ई डी के। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सी डी स्क्वायर जो है वो ए सी इंटू डी ई के इक्वल है। अब ए सी स्क्वायर कितना था? ए सी स्क्वायर था ए बी इंटू में अगर हम देखें ए डी के इक्वल, ठीक है। और हमें वैल्यू क्या प्रूव करनी, C D square into A C की, ठीक है। तो अगर हम देखें C D square into A C ये कितना होगा, A C square into D E के इक्वल। तो C D square into A C, A C square कितना, A B into A D into D E, और यही वैल्यू हमें प्रूव करनी थी। So hence proved, this is our required answer.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।